तो जब हम एक बार अपने फीचर्स को यहाँ पर पढ़ लेते हैं तो अब जो नेक्स्ट टॉपिक आता है that is हमारा advantages of planning. तो बेसिकली क्या हो जाता है, सबसे पहला एडवांटेज है it provides direction. इसका मतलब क्या हुआ, तो देखो इसको हम देख चुके हैं कि यहाँ पर ये देखो पूरा एक डायरेक्शन बन रहा है कि हमको कैसे अपनी जगह से यहाँ तक जाना है। तो बेसिकली क्या हो जाता है कि यहाँ पर सबको पता होता है कि इनको क्या-क्या काम करना है, जो कि हमने यहाँ पर देखा हुआ था कि why whom is to be done. Even उसके पहले भी हम बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं जिससे हमारी जो क्लैरिटी है वो बहुत अच्छी हो जाती है कि किस किस को क्या-क्या काम करना है। फॉर अगर एग्जाम्पल कि अगर एक एम्प्लॉय है तो उसको पता है कि देखो मुझे अगर इस ऑर्गेनाइजेशनल गोल को अचीव करना है तो मुझे मेरी जो कंप्यूटर वाली फॉर एग्जांपल कंप्यूटर जॉब है तो उसको बहुत अच्छे से यहाँ पर करना है। तो मेरे को क्या मिल गया, एक डायरेक्शन यहाँ पर मिल जाता है। और जब ये सारे एम्प्लॉयज़ के साथ होता है तो हम इसको बोल देते हैं कि भैया ये जो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन होता है ना, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, इसको भी ये कवर आउट यहाँ पर कर रहा है। तो ये चीज़ आपको ज़रूर लिखना है, इस पॉइंट को ज़रूर लिखना है कि यहाँ पर यूनिटी ऑफ डायरेक्शन का भी बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि सारे एम्प्लॉयज़ को पता है कि उनको क्या-क्या करना है इन एडवांस। क्लियर हो रही है बात, समझ में आया? सेकंड पॉइंट आता है रिड्यूसिंग रिस्क ऑफ अनसर्टेनिटीज़, यानी कि planning क्या करता है, हमारी जो अनसर्टेनिटीज़ है ना उसको कम कर देता है। अब अनसर्टेनिटीज़ का मतलब क्या होता है कि हमको नहीं पता कि फ्यूचर में क्या होने वाला है। तो यहाँ पर planning क्या करता है आके, वो ये करता है कि हमको एडवांस में ही सारी चीज़ें डिसाइड करवाता है, एडवांस में ही फ्यूचर को हमको प्रिडिक्ट करना पड़ता है। और जब हम फ्यूचर को प्रिडिक्ट करते हैं तो हमको समझ में आ जाता है कि यहाँ पर क्या-क्या रिस्क हैं और उसको हम रिड्यूस कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर क्या हो गया कि मुझे पता है कि भाई देखो गोवा जो है वहाँ पर बहुत सारी चोरियाँ होती हैं, तो मैं क्या करूँगा, प्रिडिक्ट करने की कोशिश करूँगा कि अच्छा बहुत सारी चोरियाँ हो रही हैं, तो यहाँ पर मैं पहले से ही कुछ कुछ जो मैं कह सकता हूँ कि जो भी मुझे प्रिकॉशंस लेने चाहिए वो मैं पहले से यहाँ पर रखूँगा। क्लियर हो रही है? थोड़ा सा एग्जाम्पल था, समझ में आ गया होगा। ओके, अब आता है reducing overlapping and wasteful activities. इसका मतलब क्या हो जाता है, देखो हमने क्या किया, जो हमारी एक्टिविटीज़ होती हैं ना वो कभी-कभी बहुत ज़्यादा वेस्टफुल हो जाती हैं, क्योंकि सबको पता नहीं होता कि उसको क्या-क्या करना है। यानी कि यहाँ पर हम क्या करते हैं, जब हम एडवांस में सोच लेते हैं कि किसको क्या-क्या चीज़ें करना है, तो यहाँ पर सारे एम्प्लॉयज़ के पास एक क्लैरिटी ऑफ थॉट आ जाता है। क्लैरिटी ऑफ थॉट आता है कि उसको कौन सी चीज़ कब करना है, कैसे करना है और क्यों करना है बेसिकली। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाता है कि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ओवरलैप नहीं करने दे रहे हैं जो भी एक्टिविटीज़ हैं, प्लस वेस्टफुल एक्टिविटीज़ नहीं हो रही हैं। फॉर एग्जाम्पल क्या हुआ कि एक बंदे ने क्या किया, जैसे कि हमने गोवा प्लान लिया था, तो यहाँ पर किसी को पता ही नहीं है कि किसी को क्या करना है, तो उन्होंने क्या किया, एक बंदे ने टिकट्स बुक कर दी, दूसरे बंदे ने बोला अरे मेरी तो पहचान थी, मैं होटल कम में बुक करवा देता। क्लियर हो रही है बात? तो यहाँ पर क्या होता है कि अगर पता नहीं होता है तो बहुत कन्फ्यूज़न हो जाती है, कन्फ्यूज़न के कारण काम नहीं हो पाता। तो यहाँ पर इस पॉइंट से क्या हुआ कि यहाँ पर planning क्या कर रहा है, सबको एक क्लैरिटी ऑफ थॉट दे रहा है। क्लियर हो रही है बात? आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते तो जाता है हमारा प्रमोट्स इनोवेटिव आइडियाज़। इनोवेशन का मतलब क्या होता है? इनोवेशन का मतलब होता है कुछ नया नया, you know, नया इन्वेंट टाइप का करना। तो यहाँ पर क्या हो जाता है कि जब सब लोग फ्यूचर को सोच रहे होते हैं, फ्यूचर को प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर बहुत सारे आइडियाज़ आ जाते हैं। इवन हम लोग यहाँ पर पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि एक मेंटल एक्सरसाइज है। तो जब सब लोग मिलकर अपने इंटेलिजेंस का यूज़ करते हैं तो बहुत सारे आइडियाज़ निकल के आ जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो सब लोग ने अपने आइडियाज़ देखे, देखो हम ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, इनोवेशन हो रहा है। एम्प्लॉयज़ में भी यहाँ पर सेम चीज़ होती है। आगे बढ़ते तो जाता है फैसिलिटेट्स डिसीजन मेकिंग। ये हमने फीचर में भी कवर आउट किया था कि यहाँ पर डिसीजन मेकिंग इन्वॉल्व होती है। इसका मतलब क्या हो जाता है कि यहाँ पर जो है हम आराम से डिसीजन ले पाते हैं क्योंकि planning हमारे साथ होती है। क्योंकि planning में हम पहले से ही एडवांस में थिंक कर रहे हैं कि हमारे पास क्या-क्या ऑल्टरनेटिव्स हैं, साथ ही साथ हम फ्यूचर में कर रहे हैं तो हम फ्यूचर को प्रिडिक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं on the basis of past experience. अगर आप यहाँ पर ध्यान से देख रहे हो तो ये लाइन बहुत बार आ रही है कि हम क्या कर रहे हैं। सबसे पहले एक लाइन आ रही है कि हम फ्यूचर को सी कर रहे हैं, फोरसी कर रहे हैं फ्यूचर को, प्लस हम एडवांस में थिंक कर रहे हैं। तो ये आपको ज़रूर लिखना है क्योंकि इसी से तो planning बनती है। क्लियर हो रही है बात? तो हर पॉइंट में तो अगर डिसीजन मेकिंग का चाहता है तो आपको क्या लिखना है कि हम पहले से ही फ्यूचर को देखने की कोशिश कर रहे हैं और एडवांस में ये चीज़ सोच रहे हैं कि हमारे पास कितने ऑल्टरनेटिव्स हैं, जिसके कारण हमारी डिसीजन मेकिंग बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है। क्लियर हो रहा है? तो अब जो हमारा लास्ट पॉइंट आता है that is हमारा एस्टैब्लिशेस स्टैंडर्ड फॉर कंट्रोलिंग। इसका मतलब क्या हो जाता है? तो देखो सबसे पहले कंट्रोलिंग के बारे में समझना पड़ेगा जो कि हमारे लास्ट चैप्टर में, लेकिन चलो थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो बेसिकली क्या हो जाता है, सबसे पहले कंट्रोलिंग का मतलब होता है जब हम प्लान्ड आउटपुट और एक्चुअल आउटपुट में कंपैरिजन करते हैं। अब ये इसका मतलब क्या हुआ, बहुत भारी से शब्द लग रहे हैं, पर बेसिकली क्या होता है कि जब भी हम प्लान बना रहे होते हैं ना, तो हम हर चीज़ में ना एक सोच कर रखते हैं कि भाई इतनी चीज़ तो मुझे planning के साथ इतना आउटपुट आएगा। फॉर एग्जाम्पल कि तुमने खर्चा यहाँ पर देखा, खर्चा देखो कि तुम्हारा बीस हज़ार रुपये का टोटल यहाँ पर खर्चा होगा, तो तुमने क्या लिख दिया, प्लान्ड आउटपुट तुम्हारा क्या हो गया, बीस हज़ार रुपये का टोटल खर्चा होगा। ये हुआ नहीं है, ये तुमने एडवांस में सोचा है, ठीक है। जब तुम एक्चुअली में गोवा गए, घूम कर आए, फिर तुमने सब कुछ हिसाब किताब किया तो तुम्हारा तीस हज़ार रुपया खर्चा हुआ। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर तुमने जो planning करी थी वो सही नहीं थी। क्यों? क्योंकि तुम्हारा खर्चा भाई ज़्यादा हो गया, दस हज़ार रुपये का तुम यहाँ पर माइनस में चल रहे हो, तो that is a wrong thing. वहीं पर क्या हो जाता है कि यहाँ पर अगर तुम्हारा खर्चा जो है अगर वो हुआ होता, समझ लो बीस ही हज़ार हुआ होता, तो ये मैं कहता कि अच्छा प्लान है कि जितना करके गए थे उतना ही तुम्हारा खर्चा यहाँ पर हुआ। क्लियर हो रही है बात? तो यहाँ पर planning का क्या रोल हो जाता है? तो अगर तुमको ये चीज़ नहीं पता होती ये कि बीस हज़ार यहाँ पर है और तुम पहले से डिसाइड ही नहीं करते कि तुम्हारा कितना खर्चा होने वाला है, कितना प्लान्ड आउटपुट है, तो तुम कभी भी कंपैरिजन नहीं कर पाते, क्योंकि तुम्हारे पास कोई बेस ही नहीं होता।
क्लियर हो रहा है? कंपैरिजन करने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत होती है ना, तो तुम्हारे पास ये बेस ही नहीं होता कंपैरिजन करने के लिए। समझ में आ रहा है? क्लियर हो रही है मेरी बात? तो यहाँ पर क्या हो जाता है, अगर तुम प्लान्ड आउटपुट रखते हो तो तुम्हारे पास एक बेस हो जाता है और उस बेसिस पर तुम ये डिसाइड कर सकते हो कि तुम्हें लॉस हुआ है या फिर प्रॉफिट हुआ है। क्लियर हो रही है बात? तो ऐसे करके पूरा जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन हैं वो भी ऐसे करके कंपैरिजन करते हैं। सो, अब जब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है that is limitations of planning. इसका मतलब क्या होता है कि इट लीड्स टू रिजिडिटी। अब रिजिडिटी का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर एक बार जो प्लान्स बन जाते हैं ना, हम उसको चेंज नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि एक बार कंपनी ने हज़ारों करोड़ों रुपए लगा दिए एक प्रोजेक्ट पे और आप बोलो नहीं अभी ये प्लान को चेंज करना है, तो वो चीज़ नहीं हो पाती है। इसका एग्जाम्पल क्या है कि अगर किसी को इंपोर्ट कराना है टेक्नोलॉजी चाइना से, फॉर एग्जांपल एक मोबाइल कंपनी है, उसको चाइना से टेक्नोलॉजी इंपोर्ट कराना है और पूरा प्लानिंग सब कुछ हो चुका था, सब कुछ एग्जीक्यूट होने वाला था, और उधर पे कोई बोल दे नहीं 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 अब ये प्रोजेक्ट अच्छा नहीं है, इस पर नहीं करना चाहिए, तो क्या होगा? क्या आप कैंसिल कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपका करोड़ों रुपए ऑलरेडी खर्चा हो चुका है। क्लियर हो रही है बात? तो अगर हम ऑलरेडी जो प्लान बना उसके हिसाब से चलते हैं तो भी लॉस में है, प्लान कैंसिल करते हैं तो भी लॉस में है। क्लियर हो रही है बात? तो यहाँ पर रिजिडिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो सेकंड पॉइंट आता है that may not work in dynamic environment. अब जैसे फॉर एग्जांपल शेयर मार्केट है, that keeps on changing. Dynamic का मतलब क्या होता है? दैट कीप्स ऑन चेंजिंग, ठीक है। तो शेयर मार्केट यहाँ पर बेस्ट एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि अगर तुम शेयर मार्केट में पहले से प्लानिंग करके जाओगे कि नहीं मैं तो यहाँ पर ये चीज़ खरीदूंगा, ये चीज़ खरीदूंगा, पास्ट में ये चीज़ हुई थी तो अब फ्यूचर में भी यही चीज़ होगी, ऐसा नहीं होता। तुम अच्छे से प्रिडिक्ट नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हर चीज़ बहुत जल्दी डायनामिक है, बहुत जल्दी चीज़ें चेंज हो रही हैं, तो यहाँ पर प्लानिंग काम नहीं आती है। समझ में आया? क्लियर हुआ? तो हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट आता है दैट इज़ रिड्यूसेस क्रिएटिविटी। इसका मतलब क्या हुआ है, देखो बहुत आराम से समझो। यहाँ पर क्या हो जाता है, हमने पहले ही सबको बता दिया कि किसको क्या काम करना है, कैसे करना है, कब करना है। तो अब एम्प्लॉयज़ क्या है, उनको एक डायरेक्शन तो मिल गई है, दैट्स ओके, बट यहाँ पर अब वो अपना कोई भी इनोवेशन यूज़ नहीं करेंगे, वो यहाँ पर कोई भी नए आइडियाज़ नहीं देंगे। वो क्या कहेंगे कि हमको एक डायरेक्शन मिल चुकी है, हमको ये बता दिया गया है, अब हम इसी के हिसाब से चलेंगे। फॉर एग्जाम्पल एक जॉब है, तो जॉब में भी क्या होता है, किसी को फॉर एग्जाम्पल कंप्यूटर की जॉब है तो उसको बताया जाएगा तुमको सिर्फ यही ये काम करना है, तो उसके आगे फिर वो सोचना ही बंद कर देते, वो भी सोचते छोड़ो यार जितना मेरे को काम बोला गया उतना करने दो, खत्म बात। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर क्या होता है, क्रिएटिविटी खत्म हो जाती है। अब जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है that is high cost, okay, या फिर ह्यूज कॉस्ट। तो बेसिकली क्या होता है, जब भी हम प्लानिंग करते हैं ना तो हमारी कॉस्ट बहुत ज़्यादा लगती है। क्यों? क्योंकि हमारा करोड़ों रुपए का प्रोजेक्ट है, 200 करोड़ का प्रोजेक्ट है, तो उसके लिए हम किसी ऐसे तो नहीं कर सकते किसी को ही बुलाकर यहाँ पर प्लानिंग कर ली। तो यहाँ पर प्रोफेशनल लोगों को, एक्सपर्ट्स लोगों को हायर किया जाता है। तो एक्सपर्ट लोग को हायर किया जाता है तो वो अच्छी खासी फीस लेते हैं, जिसके कारण हमारी जो कॉस्ट है वो इंक्रीज हो जाती है। क्लियर हुई बात? चलो आगे बढ़ते हैं।
अब जब हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है that is time consuming. Time consuming का मतलब यहाँ पर क्या हो जाता है कि जब भी हम planning कर रहे होते हैं तो हमको बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स चुनना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर डिसीजन मेकिंग होती है, बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स होते हैं। तो क्या हो जाता है, टाइम लगता है बेस्ट ऑल्टरनेटिव को चूज़ करने में। साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ें हमको यहाँ पर पहले से डिसाइड करनी पड़ती हैं, जिसके लिए भी हमको टाइम लगता है। तो फ्यूचर को प्रिडिक्ट करना, उसके हिसाब से काम करना टाइम कंज्यूमिंग होता ही है। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। अब आता है नो गारंटीड सक्सेस। इसका मतलब क्या हो जाता है कि यहाँ पर कोई भी गारंटीड सक्सेस यहाँ पर बिल्कुल नहीं है। एक बार आपने planning कर ली, आपने सोचा कि मैंने पास्ट के बेसिस पे फ्यूचर का प्लान बनाया, तो ज़रूरी नहीं है कि आप सक्सेसफुल हो। यहाँ पर बिजनेस एनवायरनमेंट है दैट कीप्स ऑन चेंजिंग, समझ में आ रहा है। तो आपका प्लान जो होता है वो कभी भी ऐसा नहीं होता, फुल प्रूफ्ड प्लान, प्लान कभी नहीं होता। तो कभी ना कभी कोई ना कोई दिक्कत हो ही जाती है। समझ में आया? क्लियर हुआ? ओके। तो आज हमने planning chapter के कुछ टॉपिक्स को कवर किया है एंड जो नेक्स्ट टॉपिक्स है वो अगली वीडियो में कवर हो जाएंगे। तो अगर तुमको अपडेटेड रहना है मेरी नेक्स्ट वीडियो के बारे में तो प्लीज़ मेरे Instagram को फॉलो करो और वहाँ पर तुमको सारी अपडेट्स मिलती रहेंगी। इसके साथ लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।